जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज वो तारीख है जब चंद्रमा पर लगेगा ग्रहण। ये आंशिक चंद्र ग्रहण है जो हमारे देश में ही नहीं बल्कि कई देशों में दिखाई देगा। इस वीडियो में हम बात करेंगे 26 मई 2021 को लगने वाले चंद्र ग्रहण के बारे में कि यह चंद्र ग्रहण कितने बजे शुरू होगा और कितने बजे समाप्त होगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें कि यदि आपका इस चंद्र ग्रहण से संबंधित कोई भी सवाल है या आप अपने देश या शहर में चंद्र ग्रहण का एग्जैक्ट टाइम जानना चाहते हैं तो आप अपने कंट्री और सिटी का नाम कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। मैं आपको आपके शहर का सही टाइम बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, 26 मई 2021 को साल का पहला चंद्र ग्रहण लगने वाला है। चंद्रमा मन का कारक होता है। चंद्र ग्रहण के समय नकारात्मक ऊर्जा का संचार बहुत ज़्यादा होता है। वहीं ग्रहण के दौरान राहु व केतु का प्रभाव भी अधिक हो जाता है। दोस्तों, 26 मई का लगने वाला चंद्र ग्रहण भारत में उपछाया चंद्र ग्रहण के रूप में दिखाई देगा। उपछाया चंद्र ग्रहण में चंद्रमा पृथ्वी की बाहरी छाया से गुजरता है। इसमें चंद्रमा पर पृथ्वी की वास्तविक छाया नहीं पड़ती है, जिस वजह से चंद्रमा काला नहीं पड़ता है। चंद्रमा के ऊपर सिर्फ एक धुंधली परत सी नजर आती है। इसी वजह से इसे माघ चंद्र ग्रहण कहा जाता है। दोस्तों, वैशाख माह की पूर्णिमा के दिन बुधवार को ये चंद्र ग्रहण लगेगा और यह चंद्र ग्रहण भारतीय समय के अनुसार 26 मई की दोपहर को दो बजकर सत्रह मिनट पर शुरू हो जाएगा और इस चंद्र ग्रहण का मध्यकाल शाम चार बजकर उनचास मिनट पर रहेगा और इस चंद्र ग्रहण की समाप्ति 26 मई की शाम को सात बजकर उन्नीस मिनट पर होगी और इस चंद्र ग्रहण की कंप्लीट अवधि लगभग पाँच घंटा दो मिनट की होगी। लेकिन यह चंद्र ग्रहण संपूर्ण भारत में दिखाई नहीं देगा, क्योंकि जब ये ग्रहण शुरू होगा तब उस समय भारत में दिन निकला होगा। ऐसे में ये कुछ क्षेत्रों में ग्रस्तोदय के रूप में ही दिखाई देगा। 26 मई को लगने वाला चंद्र ग्रहण भारत के सिर्फ पूर्वी क्षेत्रों में ही दिखाई देगा। ये भारत में अरुणाचल प्रदेश, असम, नागालैंड, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल और पूर्वी उड़ीसा में दिखाई देगा। लेकिन ये पश्चिम, उत्तर, पूरब और मध्य भारत में दिखाई नहीं देगा।
और इसके अलावा ये चंद्र ग्रहण उत्तरी दक्षिणी अमेरिका, अटलांटिका, दक्षिणी पूर्वी एशिया, ऑस्ट्रेलिया, चीन, रूस, Japan, Brazil, Canada, Bangladesh, Sri Lanka, Mongolia, Indonesia, Algeria, Philippines, Singapore, South Korea, Burma, Prashant महासागर व हिंद महासागर में भी दिखाई देगा। आपको बता दें कि यह चंद्र ग्रहण वृश्चिक राशि और अनुराधा नक्षत्र में लगने जा रहा है, इसलिए इस चंद्र ग्रहण का सबसे ज़्यादा प्रभाव अनुराधा नक्षत्र व वृश्चिक राशि में जन्मे लोगों पर ही होगा। इन्हें इस समय खास सावधानी बरतने की जरूरत होगी। इनको ग्रहण के समय चंद्रमा के मंत्रों का ज़्यादा से ज़्यादा जाप करना चाहिए और शिव आराधना करनी चाहिए। दोस्तों, चंद्र ग्रहण का सूतक काल 9 घंटे पहले ही शुरू हो जाता है, इसलिए जहां पर ये चंद्र ग्रहण दिखाई देगा वहां पर 26 मई की सुबह छह बजकर पंद्रह मिनट पर ही इसका सूतक काल लग जाएगा, जो कि ग्रहण के साथ ही समाप्त होगा। लेकिन संपूर्ण भारत में इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल माना नहीं जाएगा। दोस्तों, चंद्र ग्रहण का समय यंत्र, मंत्र, सिद्धि साधना के लिए बहुत अधिक सिद्धिदायक माना जाता है। चंद्र ग्रहण के अशुभ प्रभावों से निजात पाने के लिए ग्रहण के दिन गरीबों को दान दें, उन्हें भोजन करवाएं तथा गायत्री मंत्र का जाप करें। इसके अलावा अपने इष्ट देव की आराधना करें और चंद्र ग्रहण खत्म होने के बाद स्नान करके ही भोजन करना चाहिए। दोस्तों, गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के दौरान एकांत होकर बैठकर रामचरितमानस, सुंदरकांड या दुर्गा कवच का पाठ करना चाहिए। आप चाहें तो बेड पर ही बैठकर आराम से चंद्रमा के मंत्र का जाप कर सकती हैं। आप ओम सोम सोमाय नमः या ओम चंद्राय नमः या फिर शिव जी के मंत्र ओम नमः शिवाय इसका भी जाप कर सकती हैं। इससे आपका समय आसानी से कट जाएगा। ध्यान रखें कि आप अपनी गोद में एक नारियल भी अवश्य ले लें और तुलसी का पत्ता भी साथ रखें और ग्रहण शुरू होने से पहले थोड़ा सा गंगा जल अवश्य पी लें। और अगर कुछ खाने पीने की ज़रूरत महसूस हो तो अपने खाने पीने की चीज़ों में व पीने वाले पानी में तुलसी का पत्ता अवश्य डाल लें। इससे उस भोजन व जल में ग्रहण का दोष नहीं लगेगा। दोस्तों, चंद्र ग्रहण समाप्त होने के बाद स्नान अवश्य करें और अपने घर व पूजा स्थल पर गंगा जल छिड़क कर शुद्ध अवश्य कर लें। घर के मंदिर में धूप दीप जलाएं, कपूर या लुबान जलाकर उसकी धुनी पूरे घर में दिखाएं ताकि किसी भी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा घर से दूर हो सके।
शास्त्रों के अनुसार ग्रहण के बाद दान अवश्य करना चाहिए। चंद्र ग्रहण में सफ़ेद चीज़ों का दान करें। आप सफ़ेद वस्त्र, आटा, चावल, चीनी या चांदी आदि का दान करें। इससे आपको पुण्य फल की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।